नमस्कार, मैं ज्योति श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं CNEWS BHARAT. आज देश को नई सरकार मिलने जा रही है। कुछ नए चेहरे तो कुछ पुराने चेहरों से नई मोदी सरकार का आज शाम गठन होगा। नरेंद्र मोदी एक बार फिर देश का नेतृत्व करने के लिए तैयार हैं। एक बार फिर वो प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे। वहीं देश को कई नए मंत्री भी मिलेंगे। आज नई सरकार का ये शपथ ग्रहण समारोह कई मायनों में खास होने वाला है। जी हां, शपथ ग्रहण समारोह के मद्देनजर राष्ट्रीय राजधानी में सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। शपथ ग्रहण समारोह के मद्देनजर अधिकारियों ने 9 और 10 जून को दिल्ली में नो फ्लाइंग जोन घोषित कर दिया है। वीआईपी मूवमेंट के दौरान ट्रैफिक को नियंत्रित करने के लिए करीब 1100 ट्रैफिक कर्मचारियों को तैनात किया गया है। वहीं आज नरेंद्र मोदी को बधाई देने और उनका हौसला बढ़ाने के लिए विदेशी मेहमान भी इस आयोजन में शामिल होंगे। मोदी के शपथ ग्रहण समारोह में श्रीलंका के राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे, मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मोइजू, सेशल्स के उपराष्ट्रपति अहमद अफीफ, बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना, मॉरिशस के प्रधानमंत्री प्रविंद कुमार जगन्नाथ, नेपाल के प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल प्रचंड और भूटान के प्रधानमंत्री शेरिंग तोबगे ने इस कार्यक्रम के लिए निमंत्रण स्वीकार किया है और ये सभी चेहरे आज शाम को दिख सकते हैं। इसके अलावा 2014 और 2019 में एसएएआरसी देशों और बीआईएमएस टेक देशों के नेता भी शपथ ग्रहण समारोह में भाग ले रहे हैं। बता दें कि आज का शपथ ग्रहण समारोह नई रणनीति का नया आगाज होगा। जी हां, इस आयोजन में विदेशी मेहमानों को बुलाने के पीछे कारण खास है। आज नई सरकार के गठन के साथ ही विदेश मंत्रालय अपनी विदेश नीति को फिर से मजबूत करने पर काम करने वाला है। नरेंद्र मोदी के शपथ ग्रहण समारोह में भाग लेने के लिए नेताओं की यात्रा भारत की ओर से अपनी पड़ोसी पहले नीति को मजबूत करने के लिए खास है। फिलहाल हमारी इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNEWS BHARAT.